हेलो, आज की रेसिपी है Egglesscake की, dates और Walnut Cake है। बहुत सिंपल रेसिपी है जिसके लिए मैंने दो कटोरी आटा लिया। ये आटा से बना हुआ केक है और सेम कटोरी में मैंने शुगर लिया है। क्वांटिटी आप कम भी ले सकते हैं, आपकी मर्जी। और साथ में सेम कटोरी में dates है, इसके सीड्स निकले हुए हैं, इसके मैं छोटे-छोटे टुकड़े में काट दूंगी। और दो बड़े चम्मच घी के, शुद्ध देसी घी, और Walnuts है और फ्रेश क्रीम। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है तो आप घर की मलाई भी यूज़ कर लीजिएगा। थोड़ा सा नमक, अच्छा सा स्वाद आ जाएगा, बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर। तो चलिए बनाते हैं। एक मिक्सी जार लिया है मैंने, इसमें मैं ऐड करूँगी dates को, साथ में शुगर, जिसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, और दो बड़े चम्मच घी के। घी से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। साथ में नमक और फ्रेश क्रीम एक कटोरी, और इन सब का एक फ़ाइन पेस्ट बना लेना। बहुत सिंपल सी रेसिपी है। ये देखिए पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब चलिए, वेट इंग्रेडिएंट्स तो हो गया, अब ड्राई इंग्रेडिएंट्स की तरफ। मैंने आटा रख लिया है एक छन्ना में, उसमें डाला बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा कम होगा, हाफ चम्मच से भी थोड़ा कम रखेंगे, और एक चम्मच बेकिंग पाउडर। इन सबको छान लूँगी एक बड़े बाउल में, ताकि सब कुछ एक जैसा मिक्स हो जाए, एक साथ मिक्स हो जाए। अब इसमें अपना वेट इंग्रेडिएंट्स मिलाऊंगी। पिसा हुआ जो है मिक्स किया, लेकिन ये बहुत टाइट है, इसमें थोड़ा दूध मिलाना पड़ेगा। तो अब अंदाज से इसमें मिल्क ऐड करेंगे और अच्छा सा थिक बैटर बनाएंगे। बहुत रनिंग बैटर नहीं बनाना है इसमें। ये देखिए थिक बैटर बन के तैयार हो गया है। थिक बैटर बन गया है। अब इसमें ऐड करना है अखरोट, Walnuts को अपने हिसाब से, अपने अंदाज से। बेकिंग ट्रे ले लिया है, इसमें मैंने पार्चमेंट पेपर बिछा लिया। आप चाहे तो घी से भी ग्लेज कर सकते हैं। तैयार केक का घोल डिश में डाल दिया है, ऊपर से अखरोट डाल देंगे, प्यार से डालिएगा। अब इसे बेक करने चलते हैं। मैं कन्वेक्शन अवन में बेक कर रही हूँ 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे 30 मिनट्स के लिए। बेकिंग टाइम अवन पे डिपेंड करता है आपके पास कैसा अवन है। ये देखिए मेरा केक तो बेक हो चुका है, बहुत अच्छे से बेक हुआ है, सुंदर लग रहा है। मैं नाइफ़ डाल के दिखा रही हूँ, ये देखिए एकदम क्लीन नाइफ़ निकल के आया है। मैंने कोई भी फ्लेवरिंग इसमें नहीं डाला है Walnuts के अलावा। अब केक ठंडा हो चुका है। ये देखिए मैं केक कट करके भी आपको दिखा रही हूँ। अच्छा सा स्पंज केक तैयार हुआ है। विंटर्स में अगर आप केक बना रहे हैं तो आप इसमें नटमेग यानी जायफल का भी फ्लेवरिंग डाल सकते हैं, जायफल और दालचीनी का। हेल्दी केक बन के तैयार होगा। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।